Hello friends, आज हम जानेंगे English word Under taking की हिंदी में मतलब क्या होती है और sentence में इसका इस्तेमाल कैसे होती है Under taking की मतलब है उपक्रम कारोबार चलिए कुछ example के जरिए इस word की हिंदी में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते है Example, One would sit without moving, undertaking nothing इस sentence का हिंदी में मतलब है कोई बिना हिले दूले बैठ जाता, कुछ भी नहीं करता चलिए next example जान लेते हैं इस sentence का हिंदी में मतलब है उपक्रम फ्रेंच अमेरिका धारा प्रस्तावित किया गया था चलिए next example जान लेते हैं इस sentence का हिंदी में मतलब है उपक्रम की गुपनियते ने उसके आकर्षक को बढ़ा दिया और उन्होंने उलिस्तापूर्वक मार्स किया चलिए next example जान लेते हैं इस sentence का हिंदी में मतलब है इस महान उपक्रम के स्केश और जमीनी योजना में आधिकरिक था सो फ्रेंज उमीद करती हूँ अंडर्टेकिंग के हिंदी में मतलब क्या होती है और sentence में इसका इस्तेमल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गयोंगे इसी तरह से और भी इंगलिश और हिंदी में example के साथ जानने के लिए हमारी इस channel के home page में जाकर check out कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ साथ सेनल को सस्क्राइब कर दिजिएगा